Assalamu dear class 8 students, I am teacher Waqar Yasin from UPS Tarkapura. प्यारे बच्चों, आज हम अपने चैप्टर नंबर थ्री हिस्ट्री के chapter number three ruling the countryside को कंटिन्यू करेंगे। और आज जो हमारा पहला सब टॉपिक रहेगा वो है does colour have a history. अभी तक हमने देखा कि इंडिगो जो है उसकी कल्टीवेशन कराई जा रही थी, तीन काठिया सिस्टम उसके लिए लाया गया। तो कलर यानी इंडिगो कलर की का भी एक हिस्ट्री में इसका ज़िक्र है। तो क्या कलर के बेसिस पे भी हिस्ट्री लिखी गई है? क्या कलर की भी एक हिस्ट्री होती है? देखते हैं। रिच ब्लू कलर जो है इसे हम कॉमनली इंडिगो कहते हैं। जो ये रिच ब्लू कलर हमें मिलता है एक प्लांट से, इंडिगो प्लांट से, हम इसे इंडिगो कहते हैं। और इसकी बहुत ज़्यादा डिमांड थी यूरोप में, क्योंकि इसका इस्तेमाल कपड़ों को डाई करने के लिए होता था, डाइंग पर्पस के लिए इसका इस्तेमाल होता था। इंडिया बिगेस्ट सप्लायर था इंडिगो का नाइनटीन सेंचुरी में, पूरी दुनिया में बिगेस्ट सप्लायर था इंडिगो इंडिगो का नाइनटीन सेंचुरी में इंडिया। इंडिगो की कल्टीवेशन जो थी आ, वो एक तरह की वजह बनी पुअर कंडीशन के लिए, फार्मर्स की पुअर कंडीशन के लिए एक वजह बनी इंडिगो की कल्टीवेशन, क्योंकि इंडिगो कल्टीवेट किया जा रहा था लार्ज लैंड पे और फर्टाइल लैंड पे, ज़रख़ेज़ ज़मीन पे इसकी बुवाई होती थी, जिसकी वजह से जो कंडीशन थी फार्मर्स की वो ख़राब होती गई। और इसकी वजह से बहुत ज़्यादा रियट्स हुए, बहुत ज़्यादा जो है क्लैशेस हो गए ब्रिटिश आर्मी के बीच में, ब्रिटिश ऑफिशियल्स के बीच में और जो पुअर फार्मर्स हैं इनके बीच में बहुत ज़्यादा जो है रियट्स हुए, लड़ाई हुई और हालात ख़राब हुए गाँव में। और अब हम समझते हैं कि डिमांड जो है इंडिगो की ये क्यों थी, इसकी डिमांड क्यों की जा रही थी ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की तरफ से। तो हमारा नेक्स्ट सब टॉपिक है why the demand for Indian indigo. Thirteen century के आते आते इंडियन इंडिगो जो है ये यूज़ किया जाने लगा क्लॉथ मैन्युफैक्चरिंग जो इंडस्ट्रीज़ होती हैं उनमें। और ये कहाँ कहाँ पे थी ये इंडस्ट्रीज़? इटली में, फ्रांस में और ब्रिटेन में। इन तीनों जगहों पर कपड़ों को डाई करने के लिए, क्लॉथ्स को डाई करने के लिए इंडिगो, इंडियन इंडिगो का इस्तेमाल होने लगा। इंडिगो जो है ये प्रोड्यूस करता था बहुत ही रिच ब्लू कलर।
बहुत ही अच्छा ब्लू कलर इससे आता था कपड़ों पे डाई करने के बाद। जबकि जो डाई वोड प्लांट से, ये असल में वोड प्लांट है यहाँ पर बच्चों W O A D woad plant है। तो ये जो प्लांट था, इससे जो डाई इस्तेमाल में लाया जाता था, वो कलर में अच्छा नहीं होता था, पेल और डल कलर वो देता था कपड़ों के ऊपर, जिसकी वजह से इसका, इसकी डिमांड जो थी वो उतनी नहीं थी जितना कि इंडियन इंडिगो का डिमांड था मार्केट में। इंडिगो प्लांटेशन जो हैं वो इस तरह से आ, चल रही थी इंडिगो की प्लांटेशन इंडिया के अलावा नॉर्थ अमेरिका में भी, इससे पहले इंडिया की प्रोडक्शन से पहले नॉर्थ अमेरिका अमेरिका में इसकी बुवाई होती थी, इसको लगाया जाता था, मैक्सिको में भी होता था इसका ट्रेड। लेकिन इन दोनों जगहों पे, यानी नॉर्थ अमेरिका में और मैक्सिको में, दोनों जगहों पर जब वॉर स्टार्ट हो गई ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के ख़िलाफ़, तो इन्होंने यहाँ पर जो है इंडिगो की प्लांटेशन जो है रोक दी और यहाँ पर एबोलिशन हो गई स्लेवरी की, जो यहाँ ग़ुलामी होती थी, लोग इंसानों की ग़ुलामी चल रही थी नॉर्थ अमेरिका और मैक्सिको में, वो भी ख़त्म हो गई इन दोनों रीजन्स में। और इस तरह से फ्रेंच कॉलोनीज़ में ये जो एबॉलिशन हो गया स्लेवरी का, तो इस तरह से ब्रिटिश की जो डिमांड थी इंडिगो की, इसने डिमांड इंडिया से पूरी करना शुरू कर दिया। इंडिया पे इसने ज़्यादा से ज़्यादा डिपेंडेंस अपनी स्टार्ट कर दी और इसने सोचा कि क्यों ना मैं इंडिया में ही इस इंडिगो की कल्टीवेशन ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेंड करूँ, क्योंकि इंक्रीज डिमांड थी, बहुत ज़्यादा डिमांड थी इंडिगो की। और इसकी डिमांड इस वजह से भी थी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रहा था ब्रिटेन में। इसकी वजह से कपड़ों की बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ लग रही थी ब्रिटेन में, इंग्लैंड में। इसकी वजह से भी इंडिगो की जो डिमांड थी वो बढ़ गई। इस डिमांड को फुलफ़िल करने के लिए, पूरा करने के लिए इस डिमांड को इंडिगो की ब्रिटिश ने इस्तेमाल किया दो कॉलोनीज़ का। वो दोनों कॉलोनीज़ थी ट्रॉपिकल रीजन में, यानी ऐसे रीजन्स में थी जहाँ गर्मी ज़्यादा रहती थी। और ये था अफ्रीका, अफ्रीका की कॉलोनी जहाँ पर ब्रिटिश का रूल था और इंडिया जहाँ पर ब्रिटिश का रूल था। इन्होंने कहा और सोचा ये कि क्यों ना हम अफ्रीका और इंडिया का चीप लेबर इस्तेमाल करें, सस्ता लेबर, और दूसरा जो अवेलेबिलिटी है लैंड की वो बहुत ज़्यादा है इन दोनों कॉलोनी, क्यों ना हम इन दोनों चीज़ों से फ़ायदा उठाएं, availability of more land and availability of cheap labour. इस दोनों, इन दोनों चीज़ों का हम इस्तेमाल करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा इंडिगो प्रोड्यूस करेंगे और इससे अपनी ब्रिटेन की जो इंडस्ट्रियलाइजेशन जो हो रही थी, इसका जो डिमांड था वो बढ़ रहा था, इसको हम पूरा करेंगे। आगे बढ़ते हैं।
ब्रिटेन टर्न्स टू इंडिया इस तरह से ब्रिटेन अपना रुख इंडिगो की प्रोडक्शन के लिए करता है इंडिया की तरफ। कंपनी जो थी इंडिया में, इसने सोचा कि हम एक्सपेंड करेंगे एरिया अंडर कल्टीवेशन इंडिगो की जो कल्टीवेशन इसका जो एरिया है, इसको हम बढ़ाएँगे। इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन जो है मुहैया की जाएगी, ताकि हम मीट कर सकें राइजिंग डिमांड इंडिगो की। यूरोप में जो इनकी डिमांड बढ़ रही थी इंडिगो की, इसको हम इसी तरह पूरा करेंगे कि हम एरिया बढ़ाएँगे under cultivation of indigo in India. जैसे जैसे इंडिगो की ट्रेड बढ़ी, इस तरह से कमर्शियल एजेंट्स ने भी ज़्यादा से ज़्यादा जो कमर्शियल एजेंट्स थे और ऑफिशियल्स थे कंपनी, इन्होंने भी ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया किसमें? इंडिगो की इंडिगो की प्रोडक्शन में। अब हम देखते हैं कि इंडिगो को कैसे कल्टीवेट किया जाता था, इसका सिस्टम ऑफ कल्टीवेशन क्या था। How was indigo cultivated, this is our next sub topic. प्यारे बच्चों, दो मेन सिस्टम्स हैं, मेन सिस्टम्स थे उस वक्त इंडिगो को कल्टीवेट करने के लिए, जो उस वक्त राइज थे, जो उस वक्त आम थे। पहला था निज कल्टीवेशन और दूसरा था रैयती कल्टीवेशन। पहले हम समझेंगे निज कल्टीवेशन में किस तरह से इंडिगो की कल्टीवेशन होती थी। प्यारे बच्चों, निज सिस्टम में प्लांटर प्रोड्यूस करता था इंडिगो की प्रोडक्शन होती थी, इंडिगो की प्रोडक्शन जो है निज सिस्टम में पीजेंट जो है वो प्रोड्यूस करता था इंडिगो को उस ज़मीन पे जहाँ पर उसका कंट्रोल डायरेक्ट था, यानी उसकी ज़मीन अपनी होती थी, या उस ज़मीन पे निज सिस्टम में प्लांटर जो है, जो प्लांटर था इंडिगो का, जो प्लांट करता था इनको, वो रेंट ले, रेंट पे ले लेता था ज़मीन, किससे? ज़मींदार से, जो बड़े बड़े ज़मींदार से उनसे रेंट पर ले लेता था ज़मीन, उस पर काश्तकारी करता था इस इंडिगो की, और बाद में ज़मींदार का ज़्यादा हिस्सा होता था और इस इन जो पीजेंट होता था जिसने रेंट पे ली होती थी ज़मीन ज़मींदार से, उसका थोड़ा सा हिस्सा बनता था इसमें पैसों में, ठीक है। तो जो ज़मीनें रेंट पे लेते थे ज़मींदार से, उसमें उनको ज़्यादा फ़ायदा तो नहीं होता था, लेकिन वो कहते हैं कि लैंडलेस लेबरर्स, लैंडलेस लेबरर्स उनको हम कहते हैं, तो वो रेंट पे लेते हैं ज़मीन, यानी दूसरों की ज़मीन पर काश्तकारी करते थे और इंडिगो की कल्टीवेशन किया करते थे। तो नीट सिस्टम मैं फिर से रिपीट करता हूँ, नीट सिस्टम में एक प्लांटर यानी इंडिगो का प्लांट लगाने वाला, उसको प्लांटर कहते थे। ये क्या करता था, ये प्रोड्यूस करता था इंडिगो की दो ज़मीनों पर, एक वो ज़मीन जहाँ जो इसकी अपनी होती थी, दूसरा वो ज़मीन जो ये रेंट पे लेते थे, किससे? ज़मींदार से लेते थे, और इस पर इंडिगो की कल्टीवेशन करते थे।
आगे चलते हैं। अब समझते हैं कि निज कल्टीवेशन में आगे चल के प्रॉब्लम क्या देखने को मिली। The problem with nij cultivation. समझते हैं प्यारे बच्चों अब कि निज कल्टीवेशन में आखिरकार आगे प्रॉब्लम कहाँ पे आई। जो निज कल्टीवेशन के अंडर इंडिगो की कल्टीवेशन हो रही थी, इसमें एक तो फर्टाइल लैंड की ज़रूरत पड़ती थी और बहुत ज़्यादा ज़मीन की ज़रूरत पड़ती थी, बहुत बहुत ही बड़े एरियाज़ की ज़रूरत पड़ती थी, बहुत बड़ा खेत होना चाहिए तब जाके इंडिगो की कल्टीवेशन निज कल्टीवेशन के अंडर हो पाती थी। ठीक है। दूसरा, इसमें ये प्रॉब्लम आई कि बिग लैंड्स को क्लेम करने की ज़रूरत पड़ी, यानी ऐसे जगहों को देखना ज़रूरी पड़ गया ईस्ट इंडिया कंपनी को जहाँ पर ज़मीन ज़्यादा है, ताकि वो इंडिगो की कल्टीवेशन कर सकें। इसलिए उन्होंने क्या किया, इन्होंने एक बहुत ही डेंजरस स्टेप उठाया। इन्होंने सोचा कि जहाँ पर भी बिग लैंड होगा वहाँ हम उसको हासिल करेंगे, ठीक है, वहाँ हम उसको हासिल करने की कोशिश करेंगे। लेकिन जहाँ जहाँ पर ये ज़्यादा ज़मीन मौजूद थी वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा लोग रहते थे, वो एरिया बहुत हाईली पॉपुलेटेड थे, इसलिए इनको क्या करना पड़ा, इनको वहाँ से इविक्ट करना पड़ा, यानी कि हटाना पड़ा उस पॉपुलेशन को, उन लोगों को, जिसकी वजह से कन्फ्लिक्ट्स हो गए, जिसकी वजह से इन दोनों के बीच में लड़ाई हो गई, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच में और उन लोगों के बीच में जो वहाँ रहते थे। ठीक है। दूसरा जो प्रॉब्लम देखने को मिली निज कल्टीवेशन के साथ, वो ये कि इसमें बहुत ही ज़्यादा लार्ज स्केल पर कुछ इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ी। पहले तो प्लोज की ज़रूरत पड़ी और दूसरा ब्लॉक्स की, यानी कि बैल, बैलों की ज़रूरत पड़ी, जो जिससे हम क्या करते थे, प्लोज को बांधते थे और उससे फिर जो है ज़मीन को जोता जाता था। ठीक है, पुराने ज़माने में ऐसा ही होता था। तो इन दोनों चीज़ों की ज़रूरत पड़ी, प्लोज की और ब्लॉक्स की, यानी कि बैलों की। और साथ ही साथ इन्वेस्ट करने की ज़रूरत थी इनको परचेज़ करने की, इन दोनों चीज़ों को, एक तो प्लोज को और दूसरा ब्लॉक्स को, यानी कि बैलों को और प्लोज को खरीदने की ज़रूरत थी। और इनको मेंटेनेंस मेंटेन भी रखना था, मेंटेनेंस जो एक्सपेंसेस हैं, मेंटेनेंस के जो खर्चे हैं उसको भी इसको लगाना था ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। इसका मतलब था कि इनको बहुत ज़्यादा खर्चा करना पड़ता, जो कि एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम थी इनके लिए। और ये भी एक प्रॉब्लम थी कि जिस वक्त निज कल्टीवेशन होती थी, यानी निज के ज़रिए से प्लांट किया जाता था इंडिगो को, उसी वक्त कल्टीवेट होता था राइस, वही सीज़न होता था राइस कल्टीवेशन का भी, जिसकी वजह से प्लोज की शॉर्टेज हो जाती थी, ये अवेलेबल नहीं होते थे। अगर ये रेंट पे भी लेना चाहते ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी, तब भी इनको अवेलेबल नहीं हो पाते थे, क्योंकि राइस की कल्टीवेशन उसी वक्त होती थी। ठीक है, राइस की कल्टीवेशन उसी वक्त होती थी इंडिया में, और लेबर की भी अवेलेबिलिटी नहीं हो पाती थी, क्योंकि पीजेंट जो हैं, अक्सर पीजेंट जो हैं वो एंगेज होते थे किसमें, राइस की कल्टीवेशन में। राइस को जो है उनकी सैपलिंग्स को लगाने में ये लग जाते थे सेम टाइम पे। तो ये कुछ प्रॉब्लम्स थी नीच कल्टीवेशन के साथ। आगे हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।